Hey guys, welcome back to this channel. तो आज मैं एक बहुत ही interesting video लेकर आ गई हूँ। आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि मेरे पास जितने भी acrylic Colours है वो सब कुछ, और इस ड्रायर को भी मैं क्लीन करूँगी क्योंकि इसके हालत भी बहुत ख़राब है और मुझे भी नहीं पता कि कितने सारे कलर्स हैं मेरे पास, और बहुत साल पुराने कलर्स भी हैं जो ख़त्म हो चुकी है, वो भी मैं साइड करके रखूँगी। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं बहुत सारे ग्लिटर्स भी है। तो मैंने ड्रायर से सब कुछ निकाल लिया है और इसको अच्छी तरह से क्लीन कर लिया। अभी मैं इसमें आ, सब कलर अच्छी तरह से सजाऊंगी। तो मैंने एक बड़ा सा टोकरी में आ, सारे कलर्स और ग्लिटर्स एक साथ रखा है। तो आप देख सकते हैं बहुत सारा है। तो यहाँ पर ब्लैक, वाइट, येलो सब ऐसे रो करके रखा है मैंने। और येलो के बाद ब्लू, ग्रीन, ब्राउन, रेड और उसके बाद ऑरेंज, पिंक, बस इतना ही कलर है। और इधर दो वायलेट कलर है और ग्लिटर्स भी है। और यहाँ पर सारे ग्लिटर्स है और यहाँ पर है मेटल कलर। और सच्ची में मुझे पता नहीं था कि मेरे पास इतने सारे मेटल कलर है। और मुझे मेटल कलर बहुत पसंद है क्योंकि जिस ड्राइंग में भी मेटल कलर यूज़ करती हूँ वो ड्राइंग बिल्कुल कंप्लीट सा लगते हैं, बहुत ही यूनिक सा लगते हैं। तो मेरे पास गोल्डन कलर के बहुत सारे मेटल कलर है, चार पाँच है शायद। और यहाँ पर मैंने आ, इस तरह से सब कुछ सजा कर रखा है। और यहाँ पर कुछ कलर मैंने कुछ दिन पहले ही बाई किए थे और इसमें से एक मेटल कलर है जो कि आपको मैं दिखा रही हूँ। ये बहुत ही यूनिक सा है, मैंने पहले कभी नहीं देखा। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा और ये एक ही था इसलिए मैंने ले ली थी। और यहाँ पर कुछ कलर्स है। तो चलिए ये सब कुछ मैं अच्छी तरीके से सजा के रखूँगी। तो ये देखकर ऐसा लग रहा है ना कि मेडिसिन की दुकान है। <laughs> तो पहले मैं यहाँ पर येलो कलर रख रही हूँ टोकरी में, उसके बाद मैं रखूँगी ब्लू कलर। तो मेरे पास ब्लू और ग्रीन कलर बहुत सारे हैं, तो यहाँ पर ब्लू कलर रख रही हूँ और इसके ऊपर भी ऐसे रख दूँगी। तो मुझे लगता है कि इस टोकरी में सारे के सारे कलर बिल्कुल फिट हो जाना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने ग्रीन कलर भी रख दिया है और इसके ऊपर भी मैं रख रही हूँ। और आप देख ही सकते हैं ग्रीन कलर बहुत सारा है क्योंकि मैं प्लांट्स ज़्यादा ड्रॉ करती हूँ। और ब्राउन कलर, रेड, ऑरेंज और पिंक कलर उतना सारा नहीं है, थोड़ा बहुत है। तो ऐसे करके मैं सब कुछ रख रही हूँ और यहाँ पर ऐसे ही रख दिया।
और सब कलर रखने के बाद भी बहुत सारा जगह बच जाएगा ऐसा लग रही है मुझे। और जितने भी कलर ख़त्म हो गए हैं वो मैंने साइड करके रखा है, वो भी दिखाऊंगी आप लोगों को। तो यहाँ पर सारे के सारे कलर्स मैंने रख दिया। दो वायलेट कलर है और एक स्किन टोन कलर है, वो भी रख दिया। और इतने सारे कलर ख़त्म हो गए हैं तो तो इसको फेंकूंगी नहीं, इसको क्लीन करके रख दूंगी। और मेरे पास एक छोटा सा और टोकरी था, तो इसमें मैं सारे मेटल कलर और ग्लिटर Colours, सॉरी Colours नहीं ग्लिटर रख रही हूँ यहाँ पर। तो फर्स्ट ड्रॉयर में मैं यहाँ पर acrylic Colour रख दिया और यहाँ पर चौक मैट की कलर है, ये भी रख दिया। मैंने कभी भी इस्तेमाल नहीं किया पर बहुत जल्दी करूँगी। और दो वार्निश भी रख दिया है यहाँ पर। और स्पॉन्ज, स्पॉन्ज बहुत ही ज़्यादा काम की चीज़ है पेंटिंग में। तो मेरा फर्स्ट ड्रॉयर कंप्लीट हो गया और बहुत ही ज़्यादा फ्रेश फील हो रही है मुझे। और सेकंड ड्रॉयर में मैं दूसरा जो टोकरी था वो रखूँगी। और मेरे पास कुछ सेलो टेप है, डबल साइड सेलो टेप, मोटे और पतले दोनों टाइप की है। और यहाँ पर मेरे पास बहुत सारे स्टोन हैं, बहुत सारे नहीं थोड़े बहुत हैं। और ये स्टोन भी बहुत ही यूनिक है, बहुत ही अच्छे। और बहुत सारे थे, मैंने बहुत सारे ख़त्म भी कर दिया। और यहाँ पर भी है बहुत सारे डायमंड शेप की, स्क्वायर शेप की बहुत सारे हैं। और मेरे पास सिर्फ acrylic Colour है ऐसा नहीं, और भी वाटर कलर, पोस्टर कलर, सब कुछ कलर है, पर acrylic Colour मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और यहाँ पर मैं और दो सेलो टेप थे वो भी रख दिया, यहाँ पर कैंडल रख दिया और कुछ कुछ चीज़ें हैं जो इधर उधर रख दिया मैंने, क्योंकि यहाँ पर थोड़े से स्पेस थे। तो मेरी ये ड्रॉयर भी कंप्लीट हो गया। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और भी वीडियोस के लिए।